Hi friends, welcome to Gyanear. दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉमन है ये चीज़, वेजाइनिस्मस। ठीक है, कई लोगों को इसका मतलब भी पता नहीं होता और कई लोगों को ये समस्या होती है, कई महिलाओं को, उनको इसका नाम भी पता नहीं होता कि वेजाइनिस्मस है क्या। दोस्तों, बहुत सारी महिलाओं में, लड़कियों में ये प्रॉब्लम होती है। उनको ये समस्या कब पता चलती है? जब उनकी शादी हो जाती है या जब वो सब फर्स्ट टाइम सेक्स करते हैं। तो इस समस्या में होता क्या है बेसिकली, वेजाइनिस्मस अगर किसी महिला को है तो क्या होता है, उनको जब फर्स्ट टाइम सेक्स करते हैं नॉर्मली तो क्या होता है, दर्द होता है। ठीक है, फर्स्ट टाइम हाइमन ब्रेक होता है तो दर्द तो होता है नॉर्मल, ठीक है, ब्लीडिंग वगैरह जो भी होती है, लेकिन वो कुछ समय बाद नॉर्मल हो जाता है, उनको फील नहीं होता दर्द, फिर वो अपना सेक्सुअल लाइफ एंजॉय करते हैं। लेकिन कई महिलाएं ऐसी होती हैं जिनको सेक्स इम्पॉसिबल हो जाता है, वो इंटरकोर्स सहन नहीं कर पाते, इतना ज़्यादा दर्द होता है। ठीक है, कई आजकल तो मतलब कि जो नॉर्मली देखा जाए तो क्या होता है इंडिया में ख़ासतौर पे, तो महिला को बहुत ही ज़्यादा एम्बेरसिंग फील करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा उसको हेट मिलती है कि वो सेक्सुअल एक्टिव नहीं है, उसके साथ कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशन है। तो ये कोई महिला अपने आप से नहीं बनाती, ये एक जस्ट फिजियोलॉजिकल प्रॉब्लम है, ये शारीरिक बनावट में प्रॉब्लम है। महिला जब सेक्स करते हैं या तो क्या होता है, नॉर्मली पेनिस इंटर हो जाता है, लेकिन क्या होता है कि वहाँ पे इनवॉलेंट्री मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है। कई महिलाओं में इनवॉलेंट्री मसल कॉन्ट्रैक्शन मतलब कि अनैच्छिक मसल्स के अंदर कॉन्ट्रैक्शन होता है, जो कि नहीं होना चाहिए। जब सेक्सुअल एक्टिविटी हो रही है तो वहाँ पे सारी चीज़ें रिलैक्स होना चाहिए ताकि पेनिस एंटर कर जाए। लेकिन कई महिलाओं में इनवॉलेंट्री मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है और एक अंदर वेजाइना के अंदर से एक हम्प निकलता है जो कि पेनिस के रास्ते में आता है, तो पेनिस अंदर जा नहीं पाता है। ज़्यादा फोर्सफुली उसको एंटर कराया जाता है, सेक्स किया जाता है, तो महिला को दर्द होता है। और वो दर्द ऐसा नहीं होता है कि ठीक है एक दो मिनट हुआ, एक आधे घंटे एक घंटे, जब जब उसको किया जाएगा इंटरकोर्स, सेक्सुअल एक्टिविटी करेगी महिला तो उसको दर्द होगा और दर्द बहुत ज़्यादा होता है, तो महिला डर जाती है। तो ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में कभी महिला सेक्स नहीं कर सकती, बच्चे वगैरह नहीं होंगे, तो इसी को बोलते हैं वेजाइनिस्मस। अब बात करें कि भाई इसका डायग्नोसिस क्या होगा, तो भाई फिजिकल एग्जामिनेशन, फिजिकल एग्जामिनेशन से डायग्नोसिस हो जाता है, पता चल जाता है कि भाई ये वेजाइनिस्मस है। ट्रीटमेंट क्या होगा, ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई महिलाएं, आदमी डॉक्टर को शर्म के कारण बताते नहीं है कि भाई ऐसी समस्या है, वो सेक्सुअल एक्टिविटी नहीं कर पाती, सेक्सुअल लाइफ उनकी ख़राब हो रही है। शादी के बाद महिला कभी सेक्स कर ही नहीं पाई है क्योंकि उसको दर्द बहुत होता है, क्योंकि इनवॉलेंट्री मसल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, हम्प निकला हुआ है अंदर से, एक इस तरह से हम्प निकलता है अंदर से, ठीक है। तो इसका और भी कारण हो सकते हैं। देखो वेजाइनस में, वेजाइनिस्मस एक कंडीशन है, उसके कारण बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कि पीआईडी।
पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ होती है एक समस्या, उस पर वीडियो मैं बनाऊंगा बहुत जल्द, वो भी एक कारण होता है। एंडोमेट्रियोसिस भी एक कारण हो सकता है, हार्मोनल इम्बैलेंस भी एक कारण हो सकता है, वेजाइनल ड्राइनेस एक कारण हो सकता है, वेजाइना सूखी पड़ी हुई है उसका वो भी एक कारण है, वेजाइना के अंदर कोई इन्फेक्शन है वो भी एक कारण हो सकता है, gonorrhoea, syphilis, there are so many causes. But main cause क्या है कि वेजाइना के अंदर इनवॉलेंट्री मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है जो कि नहीं होना चाहिए। जब जब आदमी सेक्स करेगा उसको दर्द होगा महिला को, फिर महिला को बहुत हेट मिलता है कि ये कैसा है शरीर है तुम्हारा। या कई लोग तो ये सोचते हैं कि महिला जानबूझकर कर रही है, या कई लोग सोचते हैं कि महिला डर गई है, महिला कॉपरेट नहीं कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है, वो एक फिजियोलॉजिकल प्रॉब्लम है। उसका सॉल्यूशन क्या होगा? देखो, इसका सॉल्यूशन सिर्फ सिंपल सा है। कई लोग अगर सुनेंगे अभी इस वक्त तो उनको ऑफेंड होंगे या कई लोग मुझे गलत कमेंट करेंगे, तो समझो यही ट्रीटमेंट होता है। डायलेटर्स आते हैं। डायलेटर क्या होता है? नॉर्मल सा एक आर्टिफिशियल पेनिस होता है, लिंग होता है, प्लास्टिक का लिंग होता है, आप बोल सकते हैं सेक्स टॉय बोल सकते हैं। इन्हीं को डायलेटर्स बोला जाता है। ये अलग अलग शेप एंड साइज में आते हैं। तो सबसे पहले छोटा वाला एंटर कराया जाता है, ठीक है, छोटा वाला एंटर कराया जाता है। सीधा तो नहीं जाता है, क्योंकि सीधा जाएगा तो हम्प है वहाँ पे, एक छोटा सा एक, आ, एक स्ट्रक्चर होता है वेजाइना के अंदर, तो वो उसमें टकराता है। तो इसलिए इस डायलेटर को तिरछा करके डाला जाता है वेजाइना के अंदर। एक चला जाता है, फिर बड़ा वाला, फिर बड़ा वाला, इस तरह से वेजाइना महिला खुद से कर सकती है ये चीज़। जिस दिन महिला को कंफर्टेबल लगने लगे कि हाँ मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर वो नेचुरल सेक्स भी कर सकते हैं। अगर ये डायलेटर्स नहीं मिलते तो कैंडल का भी यूज़ कर सकते हैं, मोमबत्ती जो होती है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। लग रहा होगा अभी थोड़ा सा एम्बेरसिंग कि ये क्या बोल रहा हूँ, लेकिन ये यही बात है। कॉन्डोम का यूज़ करना है उसके ऊपर आपको इन्फेक्शन से बचने के लिए, ठीक है। तो यही इसका प्रैक्टिस की जाती है। कोई ऐसा कोई सर्जरी वगैरह नहीं होती है कि हाँ सर्जरी करवा लो, इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। सर्जरी नहीं होती, जस्ट डायलेटर्स का इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़्यादा है तो आप एनेस्थेसिक, एनेस्थेटिक जेल्स जो आते हैं, लिग्नोकाइन का, लॉक्स वगैरह का, इनको ही अप्लाई कर सकते हैं, तो दर्द थोड़ा कम होगा। तो यही कुछ टिप्स होती हैं, महिला को खुद से रेगुलर ये चीज़ करना रहती है। तो महिला को एक समय ऐसा आता है कि उसको एक ईजिली पेंटर जो पेनिट्रेशन हो सकता है, ठीक है। तो पेनिस का इंटरकोर्स आराम से हो जाता है, महिला को तकलीफ नहीं आती। इसी को बोलते हैं वेजाइनस मिस। कई महिलाओं में होता है, उनको लगता है कि मेरे साथ ये क्या प्रॉब्लम है, मैं सेक्स नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन उनको पता नहीं होता ये समस्या का सॉल्यूशन भी है। सिर्फ नॉर्मल सा आपको ये पेनिस एंटर करने का आपको एक्सरसाइज करना है, इस डायलेटर की मदद से एनेस्थेटिक जेल लगा सकते हैं, और बस यही इसका सॉल्यूशन है। I hope आप समझ गए होंगे कि कई महिलाओं में सेक्स क्यों नहीं कर पाते हैं, उनको पेन तकलीफ क्यों होता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, नए हैं हमारे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि ऐसे ही वीडियो आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिल जाए तो आपके काम आ सकते हैं। आप देख रहे थे Gyanear the medical channel, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।